नवश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी यादव स्वागत है आप सब का हमारे खास कारिक्रम में प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी के माहिराबेन मोधी पंचितत्व में विलीन हो गई वे सौ साल की थी हिराबा ने एहमदाबाद के अस्पिताल में अंतिम सास ली प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी की माहिराबा नहीं रही प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी की माहिराबा नहीं रही बता दे कि कुछ दिनों पहले ही हीराबा की तब्यद बिगर गई थी। उन्हें एहमदाबाद के UN महता अस्पताल में भर्ती कराया गया था। जहां तब्यद बिगर ने पर उनका निधन हो गया। हीराबा का अंतिम संस्कार गांधी नगर के शम्शान घाट में किया गया। दरसल तब्यद बिगर ने पर हीराबैन को एहमदाबाद की UN महता इंस्टिटूट ऑफ कार्डियोलोजी एन रिसर्च सेंटर में भर्ती करवाया गया था। डॉक्टरों की एक एक्सपर्ट टीम उनकी देख रेक कर रही थी लेकिन तब उन्हें नहीं बचाया जा सका। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मा के निधन पर उन्हें याद करते हुए एक ट्वीट किया जिसमें कहा शांदार शताबदी का ईश्वर चर्णो में विराम। मा मैंने हमेशा उस त्रीमूर्ती की अनुभूती की है जिसमें एक तपस्वी की यात्रा निश्काम कर्मयोगी का प्रतीक और मूल्यों के प्रतीप प्रतिबद्ध जीवन समाहित रहा है। मैं मा को हमेशा त्रीमूर्ती समशता रहा। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अंतिम संसकार के करीब दो गंटे बाद काम में जुट गये। मोदी ने अपना कोई तै कारिक्रम रद नहीं किया। वे बंगाल के प्रोग्राम में वर्चुली जुटे उन्होंने वंदे भारे ट्रेन को हरी जहंडी दिखाई। कारिक्रम में शामिल पश्रिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बैनरजी ने मोदी की मा के निधन पर दुख चताया। उन्होंने कहा कि ये दिन आपके लिए तकलीफ भरा है। आपकी मा यानी हमारी भी मा। इश्वर आपको शक्ती दे कि आप अपना काम जारी रख सके। मेरा अनरोध है कि आप कुछ समय आराम भी करे। साथ ही भाजपा के दिगज नेताओं ने श्रद्धान जली अर्पित की है। तो उधर राहुल गांधी ने भी ट्वीट किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की मा हीराबा के निधन की खबर बेहत दुखद है। समाजवादी पार्टी प्रमोख अखलेश यादम ने ट्वीट किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी की माता हीराबेन मोधी का निधन अत्यंत दुखद। ईश्वर उनकी आत्मा को शान्ती दे। शोक संतफ्त परिजनों के प्रती गहरी समवेदनाय भाव भिनी श्र धानजली दी। जाहिर है कि पीएम मोधी अपनी मा हीराबेन से कितना प्यार करते हैं और उन्हें अपनी जिंदगी में कितना एहम मानते हैं ये किसी से नहीं छुपा। उन्होंने घर भले ही छोटे उम्र में छोड़ दिया लेकिन मा के सनेह और दुलार से दूर नहीं हु हुए। आज तक ऐसा कोई खास मौका नहीं गया जिसमें उन्होंने अपनी मा का आशिरवाद ना लिया हो। खैर आज हीरा बेन पंचतत्व में विलीन हो गई और पूरा देश उन्हें श्रधानजली अर्पित कर रहा है। हमारी खास रेपोर्ट पे बस अतना ही देश जुनिया की तमाम खबरों के लिए देख से रहे हैं प्राइम टीवी। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार।